हेलो स्टूडेंट्स 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया है और ई एक्सरसाइज का ही क्वेश्चन है। Show that the locus of pole of tangent of the parabola y square equals to four a x with respect to the parabola y square equals to eight a x is also parabola. What is the focus of the parabola? तो बिल्कुल पिछली वीडियो जैसा ही सेम क्वेश्चन है, लेकिन उसमें मुझसे कंप्लीट नहीं हो पाया था, वीडियो अचानक से बंद हो गया था। तो सेम उसी की तरह आपने अच्छे से प्रेजेंट करना है क्वेश्चन को। तो सबसे पहले parabola जो विद रिस्पेक्ट टू वाला parabola होगा उसको पहले लिखना है। उस parabola पे हमें पोल्स के विद रिस्पेक्ट टू पोलर बनाने हैं। पोल लेंगे हम एक्स वन वाई वन। यहाँ पे मैंने थोड़ा शॉर्टकट में करा है क्योंकि पिछली वीडियो जैसा ही सेम है। तो एक्स वन वाई वन आप पोल ले लेंगे, उसके विद रिस्पेक्ट टू पोलर बनाएंगे। ये पोलर्स जब टेंजेंट होंगे दूसरी वाली parabola पे, यानी कि y square equals to four a x, तो उस टेंजेंट की कंडीशन है। उसके बाद आपके पास अगेन एक parabola बनेगा जिसको आप चेंज करके y square equals to sixteen a x बन जाएगा और एक्स वन वाई वन को चेंज करके आपको एक्स वाई में कन्वर्ट कर लेना है। फोकस उसका फोर ए ज़ीरो होगा। मैं रिपीट कर दी हूँ ये क्वेश्चन अच्छे से शॉर्ट में आपको समझा दिया है क्योंकि पिछली वीडियो जैसा ही सेम था। तो सबसे पहले तो लोकस ऑफ पोल, पोल की बात की है तो मैंने एक पोल कंसीडर कर लिया है एक्स वन वाई वन, और ये पोल इस वाले parabola के साथ मिलके क्या बनाएगा, पोलर बनाएगा। तो इस वाली parabola पे अगर पोलर बनाएगा तो उसका कंसेप्ट क्या होता है, वाई स्क्वायर को कन्वर्ट करना होता है वाई वाई वन में। जो हमारा वाई स्क्वायर होता है उसको रूल होता है कि वाई वाई वन में कन्वर्ट कर दो, और जहाँ एट ए है वो as it is eight a रहता, एक्स जो होता है उसको कन्वर्ट करते हैं x plus x one by two में, तो वो बाय टू एट के साथ कट गया जिसकी वजह से फोर ए बच गया। ठीक है, तो ये सारा एक तरफ करके हमने लेफ़्ट साइड पे सारा कुछ, राइट साइड पे सारा कुछ ले आते हैं या लेफ़्ट साइड पे कर लो, माइनस को कॉमन निकाल लेंगे। तो ये सारा ही आप एक साइड पे ले आओ तो ये एक्स वाई और कांस्टेंट में कन्वर्ट हो जाएगी पूरी की पूरी इक्वेशन, और राइट साइड इसकी क्या बन जाएगी, ज़ीरो। अब ये जो स्टैंडर्ड फॉर्म में बन गई है line a x L x plus m y plus n equals to zero, ये उस फॉर्मेट में आ गई है जिस फॉर्मेट में हमारे पास एक लाइन का parabola को टच करवाने का, टेंजेंट बनाने का कंडीशन है। तो ये उसकी स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आ चुकी है जिस तरह से लाइन होनी चाहिए। तो लाइन वैसे हमने एक तरफ करके अब ये लाइन इस पे टेंजेंट बनाएगी इस वाले parabola पे, मतलब पोलर बनाया था इसके साथ और टेंजेंट है ये इसके साथ। तो इस वाले parabola पे मैंने टेंजेंट बनाई है। टेंजेंट का कंसेप्ट होता है क्या क्या चाहिए होता है? एक तो एल एम और एन की वैल्यू जो कि हमारे पास एल होगा फोर ए एम हमारे पास होगा माइनस का वाई वन है ना? ये हमारा एम होगा। और एन हमारे पास ये पूरी की पूरी क्वांटिटी पीछे। क्योंकि ये पॉइंट है तो जिसकी वजह से ये कांस्टेंट रहेगा तो ऑब्वियसली यही मेरे पास एन है। Y square equals to four x तो ए की वैल्यू यहाँ पे ए ही रहेगी। तो ये फॉर्मूला लगा दिया N L equals to A M square जब भी एक line L x plus M y plus N equals to zero touch करती है y square equals to four a x को तो हमारे पास कंडीशन कौन सी होती है कि इस लाइन के इसको टच करने की कंडीशन ये एन एल बराबर आएगा ए एम स्क्वायर के। तो यहाँ पे जब मैंने एन एल एन ये एन ये एल ए ये एम स्क्वायर है ना? तो ए एम स्क्वायर जब किया तो यहाँ पे ये सॉल्व करने के बाद मुझे ए को ए से कैंसिल कर दिया y square sixteen x one तो यहाँ पे अब एक्स वन वाई वन का हमें पता है चेंज करना है क्योंकि लोकस देखना है तो लोकस क्या बनेगा? Y square equals to sixteen a x ये अगेन एक parabola बन रहा है। अगेन क्या है? अ parabola. पहले भी पैराबोलास थे, अब भी क्या बन रही हैं? parabola. तो अब ये जो parabola है, इसका फोकस कितना है? तो हमें पता है जब भी y square equals to four a x हो तो फोकस बनता है ए ज़ीरो है ना? अब यहाँ पे y square equals to sixteen a x है तो फोकस कितना बनेगा? इसको कन्वर्ट कर लूँगी y square equals to four और अंदर क्या बचेगा? फोर ए। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट क्या आ गया मेरे पास? फोर ए, दूसरा वाला ज़ीरो। तो ये हमारे पास फोकस ऑफ द parabola, जो parabola आपने बनाया है उस parabola का फोकस आ गया। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और 2019 में पूछा गया है। और भी ऐसे क्वेश्चन जो टेन ईयर में आए होंगे parabola के, वो मैं धीरे धीरे लेती लेके आऊँगी आपके पास, वीडियो बनाती जाऊँगी, चाहे वो शॉर्ट में हो या फिर लॉन्ग वीडियोस के थ्रू हो। तो अलग से पेपर के पास या उससे पहले भी मैं टेन ईयर के क्वेश्चंस भी करवाऊँगी। तो।